मैं आरके सिंग कच्छा साथ की गणित की कच्छा में आपका स्वागत करता हूं आए रचनाय का पार्ट टेन अभ्यास चार डी शुरू करते हैं पहला सवाल है एक रेखा खंड ए भी खीचिए इस पर कोई बिंदू M अंकित कीजिए यहां लिख देंगे एक बिंदू M अंकित करते है यहां लिख देंगे इसके बात क्या करेंगे बिंदू M पर परकार की नोक रखेंगे यानि M को किंद्र मान कर किसी ट्रिज्या से एक चाप इस तरह से खिश देंगे यह चाप AB को बिंदू L पर और P पर काटता है वो लिख देंगे यल और P इसके बात क्या करेंगे बिंदू यल और P को केंद्र मान कर इस तरह से एक चाप लगाएंगे P से लगा लेंगे और फिर यल से लगा लेंगे अब यह चाप जहां काटा उसको हम लिख देंगे इसके बात क्या करेंगे यह यम को यम को यन से मिलाते हुए ऐसे लाएं खिर देंगे यही रेखा यम्यन क्या हुआ दी हुई रेखा एक खंड A B पर लंब होगा इसके बाद हम दूसरे सवाल पर आते हैं दूसरा सवाल कर रहा है कि कोई एक रेखा खंड P Q खीचिए कोई बिन्दू R लीजिए जो रेखा P Q पर नहों R से होकर रेखा P Q पर एक लंब खीचिए तो सबसे पहला काम क्या किया मैंने की एक रेखा P Q देख रेखा पीक्यू खिर देंगे किसी भी नापका इसके बाद बाहर एक बिंदू ले लेंगे इस तरह से अंकित कर देंगे बाहर एक बिंदू उसका नाम लिख देंगे आर इसके बाद क्या करेंगे आर को केंद्र मानकर कोई एक तरिज्जा लेकर इस तरह से चाप काटेंगे जो पीक्यू को दो बिंदू उपर काटता है यह दो बिंदू होंगे एक बिंदू इधर यल लिख देंगे और दूसरा बिंदू इधर यम लिख देंगे इसके बाद क्या करेंगे बिंदू यल और यम से यल पर प्रकार की नोग रखेंगे और इस तरह से बिंदु यल पर प्रकार की नोग रखेंगे फिर बिंदु यम पर प्रकार की नोग रखेंगे और इस तरह से चाप लगा देंगे यह चाप जिस बिंदु पर काटता है उसको लिख देंगे के, इसके बाद अगला काम क्या करेंगे, के, के से आर को, के से आर को मिलाती हुई लाइन, खिच देंगे, ये लाइन जो है, पीक्यू को बिंदू यन पर काटती है, यहां लिख देंगे यन, अब ये आरियन क्या हो गया, पीक्यू पर लंब हो गया, यही आरियन रेखा खंड पीक्यू पर लंब है, इसके बाद हम आते हैं, सवाल नंबर 3 पर, तीसरे सवाल पर आईए, पान सेमी का एक रेखा खंड यम्यन खिचिये, और एक बिंदू पी लेकर बिंदू पी से रेखा खंड यम्यन पर एक लंब खिचिये, तो पहला काम रेखा खंड खिच लेंगे, पान सेमी का, यम्यन, फिर दूसरा काम क्या करेंगे, यह पान सेमी खिचेंगे, पान सेमी नाप लेंगे इस तरह से, यह जीरो यह जीरो का यह बड़ा बड़ा लाइन जीरो के यह लाइन से लेके यह जीरो का बड़ा बड़ा लाइन फिर जीरो के लाइन से यह पांच तर इतना पांच से मिखिज लेंगे इधर लिख देंगे यम इधर लिख देंगे पांच से मिख देंगे पांच से मिख हो इसी पर एक बिंदू पी लेंगे एक बिंदू इस तरह से पी लेंगे फिर पी पर परकार की नोक रखेंगे इस तरह से पहला सवाल मैंने किया था P पर परकार की नोक रखे कोई एक तरिज्जा लेकर एक तरिज्जा लेकर इस तरह से चाप किस देंगे जो रेखा खंड यम्यन को बिंदू A पर तथा बिंदू यम पर काटता है इधर लिख देंगे A इधर लिख देंगे B अब A और B को केंदर मान कर A और B को केंदर मान कर इस तरह से चाप लगा लेंगे B से इसके बाद इधर A से चाप लगा लेंगे इस तरह से हो गया यह चाप जहां काट रहा है उसको हम लिख देंगे क्यूं हो गया अब क्या करेंगे पी और क्यू को मिलाते हुए एक रिखा खिच देंगे ये पिप प्रकार की नë और पर पेंसिल की नगए और पेंसिल आप यू पर इस तरह से रख कर न कL आइब यह जो फीरrand यमियं पर क्या है डर यानी यमियन पर डेका खण यमियं पर एक बिन्दू को के凋के किसी तरज्जा से एक चाप खीछा जो रेखा को एए और बी पर काटता है एए और बी को केंदर मानकर एक पर चाप लगाए जो एक दुसरी को बिंदू Q पर काटते हैं लिए पीक्यू खीच लिया यही रेखा पीक्यू जो है रेखा करने यम्यन पर लंब है इसी के साथ हम आपको अगले लेक्चर में मिलेंगे, आप हस्ते रहें, मुस्कराते रहें, जै हिन्द, जै भारत!